हेलो गाइस, आप अपने गार्डन में euphorbia milli को ज़रूर शामिल करिएगा। ये बहुत ही केयरलेस प्लांट है, इसकी ज़्यादा केयर नहीं करनी पड़ती है और ये सालों साल फ्लावरिंग करता है। ये एक ऐसा प्लांट है, इसकी आप जितनी ज़्यादा कम केयर करेंगे उतना ही ज़्यादा ये फ्लावरिंग आपको देगा। तो पहले तो मैं ये बता दूँ कि इसे मैंने कितने में ख़रीदा है। जैसा कि मैं हर प्लांट के बारे में हर वीडियो में डिटेल देती हूँ, मैंने इसे फोर्टी रुपीज़ का ख़रीदा है। Euphorbia milli में फ्रेंड्स वाइट कलर का फ्लावर भी आता है, लाइट पिंक भी आता है और भी वैरायटी मार्केट में होती है। इसमें छोटे छोटे फ्लावर भी आते हैं। तो फ्रेंड्स ये तो आपको परमानेंट फ्लावर देने वाला है, बट इसको गमले में शिफ्ट कैसे करना है कि साल भर आपको अच्छे से फ्लावरिंग करे और आपको बार बार खाद देने की ज़रूरत ना पड़े। तो इसके लिए मिट्टी कैसे तैयार करनी है वही मैं बताने जा रही हूँ। इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा और वीडियो अगर पसंद आए तो फ्रेंड्स लाइक ज़रूर करिएगा और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो euphorbia milli को शिफ्ट करने से पहले आप गार्डन सॉइल लीजिए। गार्डन सॉइल में आप नीम खली मिला सकते हैं, इसके अलावा आप खाद मिला सकते हैं। खाद आप कोई भी ले सकते हैं जो आपके पास ईजी टू अवेलेबल हो। और फ्रेंड्स इस प्लांट में आपको रिवर सैंड ज़रूर मिलानी है, इससे मिट्टी क्लेई नहीं होती है और इसमें अच्छे से पानी छन जाता है। तो इस प्लांट में आप रिवर सैंड ज़रूर मिलाइएगा क्योंकि ये परमानेंट प्लांट है, इसे बार बार आपको रिपोर्टिंग नहीं करनी पड़ेगी, इसलिए आप इसी तरह से पॉटिंग मिक्सचर तैयार करिएगा। इसका रेशियो मैं बता देती हूँ, मैंने 50 परसेंट गार्डन सॉइल, 20 परसेंट खाद और 10 परसेंट नीम खली और 20 परसेंट ही रिवर सैंड रखी है। तो ये तो बात हो गई इसकी मिट्टी की। अब इसके लिए गमला कितना बड़ा लेना है, गमला आप छोटा भी ले सकते हैं, बड़ा भी गमला ले सकते हैं। यहाँ मैंने 12 इंच का गमला लिया है, आप 10 इंच का गमला भी ले सकते हैं, 6 इंच का गमला भी ले सकते हैं। ये सभी में बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। आप इसके लिए मिट्टी का गमला भी यूज़ कर सकते हैं, सीमेंट का गमला भी यूज़ कर सकते हैं और प्लास्टिक का गमला भी यूज़ कर सकते हैं। बस सभी का ड्रेनेज होल अच्छे से चेक कर लीजिएगा क्योंकि पानी इससे निकलना चाहिए, इनकी जड़ें खराब हो जाती हैं अगर पानी आपके गमले में रुकता है। गमला आपने किसी भी टाइप का लिया हो, बट पानी इसमें बहुत ही कम मात्रा में देना है। जब ऊपरी लेयर बिल्कुल बिल्कुल ड्राई हो जाए तभी आप इसमें वाटरिंग करिएगा। जितना कम आप पानी देंगे उतनी ज़्यादा ये फ्लावरिंग करेगा। अगर आप पानी ज़्यादा देंगे तो लीफ इसमें ज़्यादा हो जाएंगी और फ्लावर अपने आप कम हो जाएंगे। मैं फ्रेंड अपने हर गमले को शिफ्ट करने में किचन वेस्ट का ज़रूर यूज़ करती हूँ, इससे खाद भी बन जाती है और मेरा किचन वेस्ट भी यूज़ हो जाता है। आप चाहें तो अपने गमले में इसकी जगह पर खाद यूज़ कर सकते हैं। बस आपको जब भी ये गमला शिफ्ट करना हो तभी आप इसमें खाद डालें, ऊपर से आप इसको बिल्कुल खाद ना दें, इसको खाद की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि ये परमानेंट प्लांट है, इसे बार बार मुझे रिपोर्ट नहीं करना है, इसलिए मैं अभी खाद ठीक से दिए दे रही हूँ। इसके बाद मैं इसको डेढ़ साल दो साल तक खाद बिल्कुल नहीं दूँगी।
तो चलिए मेरा तो गमला बिल्कुल बनकर तैयार है। अब इसे अच्छे से बहुत ही हल्के हाथों से निकालिएगा, इसमें कांटे होते हैं, ये आपके चुभ भी सकते हैं। सो फ्रेंड्स, मैं तो पॉली बैग को बहुत आराम से निकाल लेती हूँ, मेरी आदत पड़ चुकी है। आप जब भी इस प्लांट को निकालिएगा तो कैंची से पॉली बैग कट करके ही निकालिएगा कि जो कांटे होते हैं वो कभी-कभी चुभ जाते हैं, तो आप इसे कैंची से कट कर लीजिएगा और आराम से निकाल लीजिएगा। गमला तैयार करने के बाद इसको आपको छाँव में नहीं रखना है, डायरेक्ट फुल सनलाइट में रखिएगा। और फ्रेंड्स एक ट्रिक और है, अगर इसमें लीफ ज़्यादा आने लगें तो आप इसकी लीफ तुरंत तोड़ तोड़ कर हटा दीजिएगा। इसका फ़ायदा ये होगा कि ये प्लांट आपको ज़्यादा फ्लावरिंग देगा। इस प्लांट में गर्मी और सर्दी दोनों में ही फ्लावरिंग देखने को मिलेगी आपको। तो फ्रेंड ये मेरा बिल्कुल गमला बनके तैयार है, मैं इसमें पानी दे दूंगी। इसके बाद आपसे उम्मीद रखूंगी कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। इसे लाइक ज़रूर करेंगे और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। Thank.